दो कॉलम की बाहर से बाहर दूरी 30 फीट की है। तो 30 फीट की दूरी में लटक Beam में कौन सी डिजाइन के हिसाब से सरिया बांधा गया है साइड पर, आज की वीडियो में ये देखेंगे दोस्तों। इसमें 30 फीट की स्पेसिंग में 8 फीट का कंटिलीवर Beam भी रेस्ट हो रहा है, इसको भी देखेंगे कितने सरिये लगा है इसमें। सबसे पहले तो ये जो 30 फीट जो स्पेसिंग है बाहर से बाहर, इसके Beam में देखते हैं कि इस डिज़ाइन के हिसाब से सरिया बांधा गया है। इसमें 20 एम एम के सरिये लगाए दोस्तों, 20 एम एम के 16 सरिये लगाए हैं, वो 12 एम एम के दो सरिये लगाए, 18 सरिये का Beam बनाए दोस्तों। 18 सरिये कौन कौन सी डिज़ाइन के हिसाब से बांधे हैं, चार सरिये तो बॉटम में हो गए 20 एम एम के, चार सरिये टॉप पे हो गए 20 एम एम के, आठ सरिये और आठ सरिये एक्स्ट्रा गटिल बांधे 20 एम एम के। बॉटम में भी बांधे एक्स्ट्रा गटिल का सरिया और टॉप पे भी बांधे। जो एक्स्ट्रा गटिल का सरिया बांधे हैं वो डबल लेयर चला है। इसमें सिंगल जो लेयर है यहाँ पर पिन पे बांधे इसको, और दूसरी जो लेयर है इधर वाली पिन पे बांधे दोस्तों, डबल लेयर। ऐसे ही टॉप पे भी डबल लेयर चलाए हैं, इधर लेफ्ट में और उधर राइट में। बारह एम एम का जो सरिया बांधे हैं वो यहाँ पर बांधे बीच सेंटर में। रिंग का साइज बड़ा था, एक इधर की तरफ और एक उधर की तरफ। रिंग जो बना है इसमें वो दस एम एम की रिंग बना है दोस्तों। रिंग का जो साइज रखे है वो ऐसे में तो तेरह इंच का रखे है और ऐसे में इक्कीस इंच का रखे है दोस्तों। इसकी जो कास्टिंग होगी वो सोलह इंच बाई चौबीस इंच की कास्टिंग होगी। इसमें डबल रिंग बनाए हैं, डबल रिंग जो बनाए हैं वो बीच की रिंग छः इंच बाई इक्कीस इंच की बनाए, एक रिंग छोड़ के एक रिंग इसमें अल्टरनेट रिंग बांधे पूरे दोस्तों। इसकी रिंग की दूरी चार इंच की रखी है इसमें दोस्तों। यहाँ पर इधर की तरफ एल भी लगाए हैं, इसका एल का जो साइज रखे है वो डेढ़ फीट का रखे है। ये वाला Beam जो है ये दो Beam रेस्ट हो रहा है तो इसके ऊपर ये वाले Beam कोई बीस एम एम के सरिये का बनाए है, इसकी रिंग का साइज बड़ा रखे है। इसमें जो सरिये लगाए हैं वो बीस एम एम के अट्ठारह नग लगाए दोस्तों इसमें। यहाँ पर ये कॉलम का साइज भी बड़ा था, इसकी रिंग का साइज भी बड़ा रखे छः इंच बाई पैंतालीस इंच का, इसकी नौ इंच बाई अड़तालीस इंच की कास्टिंग होगी दोस्तों ये Beam की, एक इधर की तरफ की और एक उधर की तरफ की। ये Beam रेस्ट हो रहा था तो कॉलम से कॉलम इसका साइज बड़ा कर दी है, छः इंच बाई पैंतालीस इंच की रिंग बना के नौ इंच बाई चार फीट की कास्टिंग होगी दोस्तों। अब इसमें आठ फीट का जो कंटिलीवर Beam है इसकी डिटेल देख लेते हैं। इसमें किस डिजाइन के हिसाब से सरिया बांधे। इसमें यहाँ से लेकर Beam के कोने से यहाँ तक की आठ फीट है दोस्तों। इसमें जो सरिये लगाए हैं टॉप पे तो बीस एम एम के हो गए चार, और बॉटम में भी बीस एम एम के चार हो गए, आठ सरिये, और बॉटम में पिन लगा के चार सरिये और बांधे हैं, इसमें सोलह एम एम के बांधे चार सरिये। उसके बाद में टॉप से नीचे पिन लगा के जो बांधे वो भी चार सरिये बांधे हैं बीस एम एम के, और फिर चार सरिये एक और पिन लगा के सोलह एम एम के बांधे। टोटल इसमें बीस सरिये हो गए दोस्तों। बीस एम एम के इसमें बारह सरिये हो गए, सोलह एम एम के आठ सरिये हो गए। और यहाँ पर इसमें भी बारह एम एम का सरिया बांधे हैं, एक इधर की तरफ और एक उधर की तरफ इसमें दोस्तों। इसकी भी रिंग का साइज़ वही है, तेरह इंच बाई इक्कीस इंच का। इसमें इधर की तरफ आठ एम एम के सरिये लगाए रिंग और इधर की तरफ दस एम एम के सरिये की रिंग लगाए यहाँ पर कंटिलीवर Beam में दोस्तों। इधर की तरफ यहाँ पर ये वाला जो Beam है इसको थोड़ा हैवी Beam बना है दोस्तों। यहाँ पर ये Beam रेस्ट हो रहा था तो, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।